नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है दीपावली और Dhanteras के दिन किस प्रकार नमक आपके जीवन में जो है धन का आगमन शुरू कर सकता है। दोस्तों, Dhanteras कार्तिक माह में कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी को मनाया जाने वाला त्योहार है। इसे धन त्रयोदशी या धन्वंतरी जयंती के नाम से भी जाना जाता है। मान्यताओं के अनुसार इसी दिन आयुर्वेदिक चिकित्सा पद्धति के जनक धन्वंतरी देव समुद्र मंथन से अमृत कलश लेकर प्रकट हुए थे, इसीलिए Dhanteras को धन्वंतरी जयंती भी कहा जाता है। माना जाता है कि जब धन्वंतरी देव समुद्र मंथन से प्रकट हुए थे उस समय उनके हाथ में अमृत से भरा कलश था। इसी वजह से Dhanteras के दिन बर्तन खरीदने की परंपरा है। साल 2023 में Dhanteras का त्योहार 10 नवंबर 2023 शुक्रवार के दिन मनाया जाएगा। Dhanteras के पर्व को धन त्रयोदशी भी कहते हैं। इस दिन लक्ष्मी जी की पूजा प्रदोष काल यानी शाम के समय में की जाती है। कार्तिक मास में कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी के दिन Dhanteras का पर्व मनाया जाता है। सबसे पहले मैं आपसे यही कहूंगी कि Dhanteras के दिन हमें किसी की आलोचना, झगड़े व वाद विवाद को बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। घर में सुख शांति का वातावरण हो तो आपके जीवन में बहुत धन लाभ होता है। हमें Dhanteras वाले दिन एक नया नमक का पैकेट ज़रूर खरीदना चाहिए। उसी दिन जाकर खरीदे तथा उसी का प्रयोग जो है हमें पूरे पाँच दिन जो पांच पर्व होते हैं दीपावली के, Dhanteras के, और इन दिनों जो भोजन बनता है इसी नमक से हमें बनाना है। आप इसी पैकेट में से सबसे पहले थोड़ा सा नमक एक कटोरी में निकाल ले। कटोरी जो होगी कांच की भी आप ले सकते हैं, परंतु इस बात का ध्यान रखें कि प्लास्टिक की कटोरी ना हो। कटोरी कांच की, स्टील की, पीतल की चलेगी। थोड़ा सा नमक जो है घर के उत्तर पूर्वी कोने यानी कि नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर जो होता है वहां पर आपको रख देना है तथा आप ये दीपावली तक वहीं रखा रहने दें नमक। और उसके बाद अगर आप यह कार्य कर सकते हैं तो हर शुक्रवार को भी आप थोड़ा सा नमक ज़रूर अपने घर में रखें इसी दिशा में। और पुराना नमक जो पहले आपके घर में रखा था आपके घर के वॉश बेसिन या सिंक में गिरा दे। कहा जाता है कि दिशा में नमक रखने से घर में सफलता के मार्ग खुलते हैं, शुभता आती है। और जितना भी धन आपका कहीं रुका हुआ है, कर्जे की स्थिति आई है, कंगाली की स्थिति आ रही है, दरिद्रता आ रही है आपके घर में, और घर की जितनी भी नेगेटिविटी है वो सब दूर हो जाएगी। और ख़ासकर दीपावली के इन शुभ दिनों में आप ऐसा करते हैं तो आपका सफल होने से कोई भी नहीं रोक सकता। इसके अलावा बहुत से लोग इस दिन चांदी खरीदते हैं, सोना खरीदते हैं, तो अगर आप भी इस बार चांदी का कुछ सामान लेना चाहें तो आपको बता दें कि हमारे प्राचीन समय के अनुसार Dhanteras वाले दिन जो हमारे शास्त्र भी बताते हैं, हमारे पुराने जो बुजुर्ग थे वो भी बताते हैं कि Dhanteras के दिन हमें अपने दाएं हाथ के लिए चांदी का कड़ा ज़रूर बनवाना चाहिए।
अगर आपके पास पहले से कड़ा है तो उसे आप इस धनतेरस पर लक्ष्मी जी के सामने रखें और उसकी पूजा करें। अगर नहीं है तो आप कोशिश करें कि धनतेरस के दिन अपने दाएँ हाथ के लिए चांदी का कड़ा बनवाएँ। इस कड़े को दिवाली के दिन तक माता लक्ष्मी की पूजा में और उनके चरणों में रखा रहने दें तथा वहीं पर पूजा करें, तिलक लगाएँ और उसके बाद अगले दिन यानी दीपावली पर जब हमारी समाप्त हो जाती है, उसके दूसरे दिन सुबह उठकर स्नान करने के बाद माता लक्ष्मी का ध्यान करें। अगर आपको माता लक्ष्मी के मंत्र आते हैं, स्तुति आती है तो वो करें, अगर नहीं आती तो सिर्फ माता लक्ष्मी का ध्यान करें। उसके बाद माता लक्ष्मी का नाम लेते हुए इसे अपने दाहिने हाथ में धारण कर ले। आप देखेंगे कि आपके शीघ्र धन के द्वार खुलेंगे, आपके अंदर का आत्मविश्वास जागृत होगा, इसके साथ आपकी आर्थिक स्थिति और मजबूत होने लगेगी। ये बहुत छोटा सा उपाय है, ये स्पेशली धनतेरस के दिन किया जाता है। अगर आप कड़ा ऑलरेडी बनवा चुके हैं या आपने पिछले साल उसे प्रयोग किया था तो इस साल धनतेरस के दिन उसे साफ करके उस पर गंगा जल का छिड़काव करें और माता के चरणों में रखें तथा दीपावली पर यहीं पर रहने दें और दीपावली से अगले दिन सुबह उठकर उसे पहने। ऐसा करने से शुक्र ग्रह बहुत ज़्यादा प्रबल हो जाता है। शुक्र ग्रह में अगर कोई दिक्कत आ रही हो तो वो समाप्त हो जाती है, क्योंकि शुक्र ग्रह भौतिक सुख सुविधा का साधक होता है। माता लक्ष्मी की कृपा बनती है, कुबेर देवता की कृपा बनती है, साथ ही साथ धन्वंतरी देव की भी कृपा आप पर बनने लगती है। बहुत छोटा सा उपाय है, ये भी आप जरूर करें। दोस्तों, धनतेरस के दिन अपने घर पर परिवार के लिए खरीदारी अवश्य ही करनी चाहिए, लेकिन इस दिन हमें किसी बाहरी व्यक्ति के लिए कोई भी उपहार नहीं खरीदना चाहिए। ना आप अपने कुटुंब के व्यक्तियों के लिए उपहार खरीदें, ना आप अपने रिश्तेदारों के लिए उपहार खरीदें। आप सिर्फ और सिर्फ आपके जो घर के सदस्य जो आपके साथ में रहते हैं, सिर्फ उनके लिए उपहार खरीदें। ये उपहार जो होते हैं धनतेरस वाले दिन खरीदे गए, किसी और को नहीं देने चाहिए। ऐसा माना जाता है अगर आप धनतेरस वाले दिन किसी और के लिए सामान खरीदते हैं तथा उन्हें गिफ्ट कर देते हैं दीपावली पर, जो अधिकतर लोग करते ही हैं, तो ऐसा माना जाता है आपके जो भाग्य की लक्ष्मी होती है वो उनके द्वार चली जाती है। तो हमें कभी भी गिफ्ट जो होता है धनतेरस वाले दिन नहीं खरीदना है। कि दीपावली पर हमें अगर गिफ्ट करना है तो पहले से खरीद लीजिए या बाद में खरीदिए। इसके अलावा हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि हमें धनतेरस वाले दिन यम देव की पूजा ज़रूर करनी चाहिए। हर अधिकतर लोगों को पता होगा, परंतु जिन्हें नहीं पता उनके लिए हम ये बात दोहरा देते हैं कि यम देव की पूजा साल में केवल एक बार ही की जाती है, धनतेरस वाले दिन। यम देवता की पूजा घर में अकाल मृत्यु का भय समाप्त करती है। यम देवता की कृपा होती है तो हमारे घर में कभी भी अकाल मृत्यु का सामना हमें नहीं करना पड़ता। तो यम देव के नाम का आपको एक दीपक जलाना है। वो कैसे जलाएंगे? आप एक दीपक ले लीजिए, नया दीपक लेना होगा, चार बाती का। अब उसे आप रौली तथा चावल चढ़ाकर अर्पित करें। आप चाहे तो एक सुंदर सी रंगोली भी बना लें अपने मुख्य द्वार पर, यानी जो मेन गेट है आपके घर का। अब मुख्य द्वार के दाहिने और ये दीपक रखना है। दिशा आपको घर के अंदर की तरफ से देखनी है और अंदर की तरफ ही दीपक लगाना है। मुख्य द्वार के तथा दीपक की जो लौ होगी वह दक्षिण दिशा की ओर जानी चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। अब दीपक को प्रणाम करें। दीपक में आपको कौड़ी और एक सिक्का डालना है। यम देवता से प्रार्थना करें कि हमारे घर में सदैव सुख समृद्धि बनी रहे, साथ ही साथ कभी भी कोई अकाल मृत्यु घर में ना हो। ये जो दीपक है हमें ज़रूर जलाना चाहिए, क्योंकि ऐसा माना जाता है जब हम गृहस्थ जीवन में रहते हैं तो हम पर यम देवता की भी रक्षा होनी चाहिए, ताकि हमारे घर पर कभी भी बुरी स्थितियों का सामना हमें ना करना पड़े। तो स्पेशली सुहागिन महिलाओं से कहूँगी कि इस दिन यम दीपक आप ज़रूर जलाएं, उनकी कृपा दृष्टि लें, ताकि आपके घर पर सदैव उनका आशीर्वाद बना रहे। अगर हम बहुत सा आशीर्वाद चाहते हैं, चारों दिशाओं से सुख समृद्धि चाहते हैं, तो इस दिन हमें माता लक्ष्मी और भगवान श्री गणेश के आशीर्वाद की प्राप्ति के लिए सभी दिशाओं से सुख समृद्धि और सफलता की प्राप्ति के लिए हमें लक्ष्मी देवी और गणेश जी की मूर्ति की स्थापना अपने घर में ज़रूर करनी चाहिए। यदि घर में ऑलरेडी मूर्ति है तो उन्हीं की पूजा पाठ आप नए वस्त्र पहनाकर भोग लगाकर अच्छे से करें। तो आइए जानते हैं Dhanteras पर क्या खरीदना चाहिए। दोस्तों, Dhanteras के दिन बर्तन, दीपक, झाड़ू, कुबेर यंत्र और महालक्ष्मी यंत्र, नमक जैसी वस्तुओं की खरीदारी बेहद शुभ मानी जाती है। इन वस्तुओं के साथ भगवान धन्वंतरी, देवी लक्ष्मी एवं कुबेर देव की पूजा करने से घर धन धान्य से भरा रहता है और परिवार में सुख समृद्धि आती है। नंबर एक, सोने चांदी के सिक्के। दोस्तों, दीपावली की पूजा में सोने चांदी के सिक्के रखने का विशेष महत्व होता है, इसीलिए आप Dhanteras पर ही सोने चांदी के सिक्के खरीद कर घर में ला सकते हैं। इन्हें भी दीपावली की पूजा में देवता कुबेर के रूप में स्थापित किया जाता है। नंबर दो, आभूषण। अगर आप आभूषण खरीदने की योजना बना रहे हैं तो Dhanteras इसके लिए सबसे शुभ दिन है। मान्यता है कि इस दिन खरीदी जाने वाली चीज़ों में कई गुना वृद्धि होती है, इसलिए इस दिन को कीमती वस्तुओं की खरीदारी के लिए काफ़ी शुभ माना जाता है। आप भी अपनी क्षमता के अनुसार इस दिन सोने चांदी के आभूषण खरीद सकते हैं। नंबर तीन, नमक। नमक इस पर्व पर खरीदी जाने वाली सबसे आसान सी मिलने वाली चीज़ों में से एक है। नमक को भी खरीदने से आपके घर में सुख समृद्धि का आगमन होगा। नंबर चार, बर्तन। शास्त्रों के अनुसार Dhanteras के दिन भगवान धन्वंतरी अपने हाथों में अमृत का कलश लेकर प्रकट हुए थे। इस दिन बर्तनों को खरीदना बेहद शुभ माना जाता है। इन बर्तनों को खरीदने से घर में सुख समृद्धि आती है।
अतः आप भी इस दिन अपनी क्षमता के अनुसार मिट्टी, पीतल, तांबे, चांदी, सोने के बर्तन खरीद सकते हैं। नंबर पाँच, झाड़ू। हमारे धार्मिक ग्रंथों में हर पूजा में स्वच्छता और शुद्धता को प्राथमिकता दी गई है। सामान्य रूप से भी अच्छे स्वास्थ्य के लिए साफ सफाई को विशेष रूप से महत्वपूर्ण माना गया है। इस दिन झाड़ू खरीद कर दीपावली के दिन इसकी पूजा अवश्य करें। दोस्तों, Dhanteras के दिन नई चीजें खरीदने की भी परंपरा है। मान्यता है कि Dhanteras के दिन खरीदी गई चीजों में तेरह गुना की बढ़ोतरी होती है। इस पर्व को धन समृद्धिदायक माना गया है। दरअसल इसी दिन समुद्र मंथन से भगवान धन्वंतरी जी उत्पन्न हुए थे। भगवान धन्वंतरी के उत्पन्न होने के ठीक दो दिनों के बाद देवी लक्ष्मी समुद्र मंथन से प्रकट हुई। जिस समय भगवान धन्वंतरी आए थे तो उनके हाथ में एक कलश था, इसीलिए Dhanteras के दिन बर्तन खरीदने की परंपरा है। तो आइए जानते हैं कि Dhanteras के दिन क्या खरीदना शुभ होता है, जिससे घर में धन की बढ़ोतरी सदैव होती रहे। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में बात करते हैं, पर उससे पहले एक बार कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें जय माँ लक्ष्मी। तो दोस्तों, सबसे पहली चीज़ है मिट्टी के दीपक। दोस्तों, दीपावली रोशनी का त्योहार है और दीपक के बिना दीपावली अधूरी होती है। ऐसे में आप Dhanteras के दिन ढेर सारे छोटे-छोटे दीपक ज़रूर खरीदें। दूसरी चीज़ है झाड़ू। दोस्तों, Dhanteras के दिन झाड़ू खरीदने की प्राचीन परंपरा है। पुराणों में कहा गया है कि Dhanteras के दिन झाड़ू खरीदने से घर में लक्ष्मी का वास होता है और आर्थिक तंगी से छुटकारा मिलता है। और ध्यान रहे कि जब भी आप घर में झाड़ू लगाएं तो उस पर सफ़ेद रंग का धागा बांध दें, इससे माँ लक्ष्मी आपके घर में सदैव बनी रहेगी। तीसरी चीज़ है गोमती चक्र। दोस्तों, गोमती चक्र पाँच, सात, ग्यारह या फिर इक्कीस की संख्या में खरीदना शुभ होता है। यह विष्णु जी के चक्र का प्रतीक माना जाता है, इसीलिए Dhanteras के दिन गोमती चक्र अपने घर जरूर लाएं और दीपावली की पूजा करके इसे अपनी तिजोरी या गले में रख दें या फिर अपने गले में धारण करें। चौथी चीज़ धातु का सामान। दोस्तों, धातु जैसे सोना, चांदी, पीतल इत्यादि, इस दिन सोना चांदी खरीदने से भाग्योदय होता है। धातु के बने बर्तन व गहने खरीदने के लिए ये दिन सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। इस दिन धातु का सामान लाने से घर में सदैव लक्ष्मी का निवास रहता है। पांचवी चीज़ है लक्ष्मी गणेश की मूर्ति। दोस्तों, Dhanteras के दिन गणेश लक्ष्मी की मूर्ति अवश्य खरीदें, इसे शुभ माना जाता है। आप गणेश लक्ष्मी की मिट्टी या फिर सोने चांदी की मूर्ति खरीद सकते हैं। ध्यान रखें कि भगवान गणेश की सूंड बाईं तरफ होनी चाहिए और लक्ष्मी जी कमल के पुष्प पर बैठी हों और उनके हाथों से धन गिर रहा हो।
ऐसी मूर्ति शुभ मानी जाती है। और छठवीं चीज़ हल्दी की गांठ। दोस्तों, धनतेरस के दिन हल्दी की गांठ भी ज़रूर खरीदें और इसे माँ लक्ष्मी के पूजन में प्रयोग करें। इसके बाद आप किसी पीले रंग के कपड़े में हल्दी की गांठ को बांधकर अपने घर की तिजोरी में रखें, इससे बरकत हमेशा बनी रहेगी। सातवीं चीज़ है रुद्राक्ष। दोस्तों, धनतेरस के दिन रुद्राक्ष ज़रूर खरीदें, इससे आपके ऊपर भगवान शिव की कृपा बनी रहती है और पूजा के बाद इसे अपने गले में धारण करें। आठवीं चीज़ है साबुत धनिया। दोस्तों, धनतेरस के दिन साबुत धनिया अवश्य खरीदें, क्योंकि माँ लक्ष्मी की पूजा में धनिये का प्रयोग किया जाता है। जो लक्ष्मी पूजा के बाद आप इस धनिये को उठाकर अपने घर के गमले में डाल दें। नौवीं चीज़ है नमक। दोस्तों, धनतेरस के दिन नमक का पैकेट ज़रूर खरीदें और इसे दीपावली के दिन इस्तेमाल भी करें। माना जाता है कि नमक का पैकेट घर लाने से धन की कमी कभी भी नहीं होती और घर में सुख शांति बनी रहती है। इसके साथ ही दीपावली के दिन इसी नमक के पानी का पोछा लगाएं, बहुत ही शुभ माना जाता है। नंबर दस, कौड़ी। दोस्तों, कौड़ी पाँच, सात, ग्यारह या फिर इक्कीस की संख्या में लाएं, इसे शुभ माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि जिस घर में कौड़ी होती है उस घर में कभी भी धन की कमी नहीं होती, इसीलिए धनतेरस के दिन घर में कौड़ी ज़रूर लाएं और दीपावली में पूजा करके फिर इसे लाल कपड़े में बांधकर तिजोरी या धन रखने के स्थान पर रख दें। इससे घर में कभी भी धन का अभाव नहीं रहेगा। ग्यारहवीं चीज़ है कुबेर जी की मूर्ति या तस्वीर। दोस्तों, धनतेरस के दिन कुबेर जी की मूर्ति या फोटो घर ज़रूर लाएं और उनकी पूजा करें। पूजा के बाद इसे धन स्थान या अपने घर के पूजा स्थल में स्थापित कर दें। इससे धन के देवता की कृपा आपके ऊपर सदा बनी रहेगी और आपका घर सदैव धन धान्य से भरा रहेगा। बारहवीं चीज़ है कमल गट्टा। दोस्तों, धनतेरस के दिन कमल गट्टा ज़रूर लाएं। ये कमल के फूल का बीज होता है, इसे माला बनाई जाती है और माँ लक्ष्मी के मंत्रों का जाप करने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। आप कम से कम सात कमल गट्टे ज़रूर घर लाएं और माँ लक्ष्मी की पूजा में शामिल करें। तो ये थी वो चीज़ें जिन्हें धनतेरस के दिन घर लाने से धन की कमी का अभाव नहीं रहेगा और माँ लक्ष्मी हमेशा आपसे प्रसन्न रहेंगी। दोस्तों, धनतेरस और दीपावली का दिन साफ सफाई का होता है। धन की देवी लक्ष्मी को साफ सफाई पसंद है। इस दिन आपको घर के अंदर कूड़ा करकट तथा रद्दी नहीं रखनी चाहिए। कूड़ा तथा रद्दी से घर के अंदर नेगेटिव एनर्जी पैदा होती है, जो आपकी सुख समृद्धि में बाधक होती है। ऐसे में कूड़ा तथा रद्दी को घर से बाहर निकाल दें। साफ सफाई से घर में सकारात्मकता तथा शुभता बढ़ती है, परिजन भी स्वस्थ रहते हैं। लोगों में ऐसी मान्यता है कि धनतेरस और दीपावली के दिन माता लक्ष्मी का आगमन होता है, इसीलिए इस दिन किसी को रुपए उधार नहीं देने चाहिए। ऐसा करने से घर की लक्ष्मी बाहर चली जाती है। धनतेरस और दीपावली पर घर का मुख्य द्वार भी साफ रखना चाहिए। वहां पर भूलवश भी जूते चप्पल आदि ना रखें।
वहाँ किसी भी प्रकार की गंदगी नहीं होनी चाहिए और ना ही आने जाने में कोई अवरोध हो। ऐसी लोक मान्यता है कि देवी लक्ष्मी मुख्य द्वार से प्रवेश करती हैं। गंदगी और रुकावट अच्छी नहीं है। वास्तुशास्त्र में भी घर के मुख्य द्वार को महत्वपूर्ण माना गया है, उसे अवरोध मुक्त रखने का सुझाव दिया जाता है। दोस्तों, भगवान धन्वंतरी देव कैसे प्रगटे? पौराणिक कथा के अनुसार धन्वंतरी देव को भगवान विष्णु का अवतार माना जाता है। ये भगवान विष्णु के बारहवें अवतार हैं। इतना ही नहीं, धन्वंतरी भगवान को आयुर्वेद का जन्मदाता भी कहा जाता है। शास्त्रों के अनुसार धन्वंतरी भगवान का जन्म समुद्र मंथन से हुआ था। इस दिन कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि थी। इतना ही नहीं, ऐसी मान्यता है कि भगवान धन्वंतरी कई ग्रंथों के रचयिता भी हैं। दोस्तों, Dhanteras महापर्व दीपावली की शुरुआत का प्रतीक है। इस दिन हर कोई अपने सामर्थ्य के अनुसार खरीदारी करता है। Dhanteras का दिन खरीदारी के लिए बेहद शुभ माना जाता है। इस दिन लोग अपने घरों के लिए नया सामान जोड़ते हैं। मान्यताओं और वास्तुशास्त्र के अनुसार इस दिन खरीदा गया सामान कभी भी खराब नहीं होता और बेहद शुभ होता है। इसीलिए Dhanteras के दिन कुछ चीजों को घर में जरूर खरीद कर लाना चाहिए। वहीं दोस्तों, मान्यताओं और वास्तुशास्त्र के अनुसार Dhanteras के दिन कुछ चीजों को खरीदने से बचना चाहिए। जी हाँ, बिल्कुल ठीक सुना आपने। दोस्तों, Dhanteras के दिन इन चीज़ों को भूल कर भी अपने घर खरीद कर ना लाएं। नंबर एक, प्लास्टिक का सामान। धनतेरस पर कुछ लोग प्लास्टिक की बनी चीज़ें घर ले आते हैं। बता दें कि प्लास्टिक बरकत नहीं देता है, इसीलिए Dhanteras पर प्लास्टिक से बना किसी भी तरह का सामान घर ना लेकर आएं। नंबर दो, लोहे की वस्तुएं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार लोहे को शनि देव का कारक माना जाता है, इसीलिए लोहे से बनी चीज़ों को Dhanteras पर भूल कर भी खरीदने की गलती ना करें। ऐसा करने से त्योहार पर धन कुबेर की कृपा नहीं होती है। Dhanteras पर इन चीज़ों को खरीदना शुभ नहीं माना जाता। नंबर तीन, स्टील से बनी चीज़ें। Dhanteras के दिन बहुत से लोग स्टील के बर्तन घर ले आते हैं, जबकि इन्हें खरीदने से बचना चाहिए। स्टील शुद्ध धातु नहीं है, इस पर राहु का प्रभाव भी ज़्यादा होता है। आपको सिर्फ प्राकृतिक धातुएं ही खरीदनी चाहिए। मानव निर्मित धातु में से केवल पीतल खरीदा जा सकता है। नंबर चार, एल्यूमीनियम का सामान। दोस्तों, Dhanteras पर कुछ लोग एल्यूमीनियम के बर्तन या सामान भी खरीद लेते हैं। इस धातु पर भी राहु का प्रभाव अधिक होता है। एल्यूमीनियम को दुर्भाग्य का सूचक माना गया है। त्योहार पर एल्यूमीनियम की कोई भी चीज़ खरीदने की मनाही होती है। नंबर पाँच, इसके बाद वास्तुशास्त्र में कहा गया है कि अगर आप Dhanteras के दिन नुकीली चीज़ें या कैंची या चाकू जैसी धारदार चीज़ें कभी भी ना खरीदें। अगर आप इन चीज़ों को अपने घर में खरीद लेते हैं तो दोस्तों आपके घर में गरीबी आ जाएगी। आप भयंकर गरीबी का सामना करना शुरू कर देंगे। Dhanteras के दिन जिस वस्तु की खरीदारी की जाती है ऐसा माना जाता है कि उसमें तेरह गुना ज़्यादा वृद्धि होती है। लेकिन सवाल ये है कि अगर आपके पास पैसे नहीं हैं, धन नहीं है, तो आप कौन सी छोटी चीज़ें खरीद कर लाएं ताकि धनतेरस का पूरा पूरा लाभ आपको मिले। तो धनतेरस के दिन अगर आपके पास पैसे नहीं हैं तो आप ये तीन चीज़ें, झाड़ू, नमक और साबुत धनिया आपको खरीद करके लाना है। इससे भी आपको वही फल मिलेगा जो महंगी चीज़ें खरीदने से मिलता है। ऐसी मान्यता है कि धनतेरस के मौके पर झाड़ू खरीदना भी अच्छा माना जाता है, इससे नकारात्मकता घर में नहीं आती। धनतेरस के दिन नमक लाने से भी घर में धन और सुख शांति आती है। धनतेरस के दिन धनिए की खरीदारी करना भी शुभ माना जाता है। तो धनतेरस के दिन साबुत धनिया खरीद कर दीपावली के दिन उसकी पूजा करें और पूजा स्थान में रखें। अगले दिन किसी लाल कपड़े में बांधकर उसे अपनी तिजोरी में रख दें। इससे धन धान्य में कभी भी कोई कमी नहीं आती है। अब बात करते हैं कि धनतेरस के दिन आपको क्या नहीं खरीदना चाहिए। दोस्तों, मैंने आपको बताया कि धनतेरस के दिन अगर आपके पास धन नहीं है तो आपको कौन सी तीन चीज़ें खरीदनी चाहिए। इसके साथ मैंने आपको बताया कि धनतेरस के दिन अगर आपके पास धन है, पैसे हैं, तो आप क्या खरीद सकते हैं। इससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण ये है कि धनतेरस के दिन आपको क्या नहीं खरीदना चाहिए, क्योंकि अगर आप कोई गलती से भी ऐसी चीज़ धनतेरस के दिन घर ले आते हैं तो ये आपके लिए दुर्भाग्य का कारण बन सकता है। तो धनतेरस में कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिसे धनतेरस के दिन खरीदना अशुभ माना जाता है। दोस्तों, धनतेरस के दिन शीशे का सामान नहीं खरीदना चाहिए, क्योंकि इसका संबंध राहु से होता है और राहु ग्रह को नीच माना जाता है, इसीलिए कांच का सामान खरीदना शुभ नहीं माना जाता। धनतेरस के दिन दोस्तों एल्यूमिनियम के भी बर्तन नहीं खरीदने चाहिए, ये भी आपके लिए अच्छा नहीं होता है। इसके साथ साथ धनतेरस पर लोहे से बनी चीज़ें नहीं खरीदनी चाहिए। इस दिन लोहे से बनी चीज़ें घर में लाने पर राहु ग्रह की अशुभ छाया आपके घर पर पड़ सकती है और राहु की नज़र पड़ते ही परेशानियां बढ़ने लगती हैं। तो कोशिश करें कि धनतेरस के दिन कोई लोहे की चीज़ आप ना खरीदें। दोस्तों, धनतेरस के दिन किचन में काम आने वाली वस्तुएं जैसे नुकीली वस्तुएं, चाकू आदि भी आपको नहीं खरीदना चाहिए, ये भी आपके लिए अच्छा नहीं है। धनतेरस के दिन काले रंग की कोई भी चीज़ आप ना खरीदें। काला रंग दुर्भाग्य का रंग माना जाता है, इसीलिए इस रंग को खरीदने से आप बचें। अब ये है कि धनतेरस के दिन अगर आपके पास धन है, पैसे हैं, तो क्या चीज़ें आपको खरीदनी चाहिए। दोस्तों देखिए, धनतेरस के दिन स्वर्ण यानी गोल्ड एवं चांदी की वस्तुएं खरीदना सबसे उत्तम माना गया है।
आप चाहे तो स्टील और पीतल के भी बर्तन खरीद सकते हैं, लेकिन पीतल का बर्तन खरीदना काफ़ी उत्तम माना जाता है। लक्ष्मी और गणेश जी की मूर्ति आप Dhanteras के दिन खरीद सकते हैं। अगर आपका पॉकेट अलो कर रहा है तो आप चांदी की लक्ष्मी और गणेश की मूर्ति खरीद सकते हैं, या नहीं तो आप अष्ट धातु की बनी लक्ष्मी गणेश की मूर्ति खरीद कर उनकी पूजा करें और दीपावली के दिन इसकी स्थापना और पूजन करें। दक्षिणावर्ती शंख, कमल गट्टे की माला, सफ्तिक की माला, धार्मिक साहित्य या रुद्राक्ष की माला भी इस दिन आप खरीद सकते हैं, इसे भी शुभ माना जाता है। अगर आप दक्षिणावर्ती शंख खरीदते हैं, अगर आप उसको अपने कान के पास ले जाते हैं तो उससे आवाज़ आती है, तो आप समझ सकते हैं कि यह सही दक्षिणावर्ती शंख है। अगर आप सिफ्टिक की माला को अपने हाथ में लेते हैं तो ठंडापन महसूस होता है, तो आप समझ सकते हैं कि ये सिफ्टिक की माला आपकी सही है। Dhanteras के दिन अगर आप पारद या फिर सिफ्टिक की श्री यंत्र अपने घर पर ला करके स्थापित करते हैं, उनकी पूजा करते हैं, तो यकीन मानिए कि आपके घर में कभी भी धन धान्य की कमी कोई भी नहीं होगी। Dhanteras के दिन चांदी की खरीदारी भी काफ़ी शुभ मानी जाती है। इस दिन आप चांदी के बर्तन या सिक्के खरीद सकते हैं। Dhanteras के दिन चांदी की खरीदारी करने से घर में यश, कीर्ति, ऐश्वर्य और संपदा में वृद्धि होती है। ऐसी शास्त्रों की मान्यता है कि Dhanteras के दिन बर्तन की खरीदारी भी करना बहुत शुभ माना जाता है, लेकिन बर्तन की खरीदारी करते समय पीतल धातु से बना बर्तन ही आप खरीदें तो ये आपके लिए उत्तम होगा। दोस्तों, समुद्र मंथन के दौरान जब लक्ष्मी जी प्रकट हुई थी तो उनके साथ कौड़ी भी आई थी। Dhanteras के दिन आप कौड़ियाँ खरीद करके दीपावली के दिन की पूजा कर अपनी तिजोरी में रखें, इससे कभी भी धन की कोई भी कमी घर में नहीं होगी। Dhanteras के दिन गाड़ी काफ़ी संख्या में खरीदी जाती है, तो अगर आप Dhanteras के दिन गाड़ी या वाहन खरीदना चाहते हैं तो उसका भुगतान आप Dhanteras के दिन से पहले ही कर दें, ये आपके लिए अच्छा होगा। आप गाड़ी या कोई वाहन खरीद सकते हैं। Dhanteras के दिन इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों की खरीदारी भी करना शुभ माना जाता है। इस दिन आप mobile phone, laptop, oven, fridge इत्यादि भी खरीदारी कर सकते हैं, ये भी आपके लिए शुभ रहेगा। दोस्तों, Dhanteras के दिन कपड़ा खरीदना भी शुभ माना जाता है। अगर आप कपड़ा खरीदना चाहते हैं तो कोशिश करें कि सफ़ेद या लाल रंग का कपड़ा खरीदें। संपत्ति खरीदना भी Dhanteras के दिन काफ़ी शुभ माना जाता है, तो आप चाहें तो घर खरीद सकते हैं, कोई प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। Dhanteras के दिन मिट्टी का दीपक भी खरीदना शुभ माना जाता है। आप इस दिन मिट्टी का दीपक खरीदें जिसका इस्तेमाल आप दीपावली के दिन दीप जलाने में कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं कि Dhanteras के दिन आपको क्या गलती नहीं करनी चाहिए, क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। दोस्तों, Dhanteras के दिन सौभाग्य और सुख की वृद्धि के लिए माँ लक्ष्मी और कुबेर की पूजा की जाती है। Dhanteras की शाम परिवार की मंगल कामना के लिए यम नाम का दीपक भी जलाया जाता है, जिससे ऐसी मान्यता है कि अकाल मृत्यु नहीं होती है। तो Dhanteras के दिन आप सिर्फ कुबेर की ही पूजा ना करें, अगर आप Dhanteras पर सिर्फ कुबेर की पूजा करने वाले हैं तो ये गलती ना करें। कुबेर के साथ माँ लक्ष्मी और भगवान धन्वंतरी की भी उपासना ज़रूर करें, वरना पूरे साल आप बीमार रहेंगे। वैसे तो दीपावली से पहले लोग घर के कोने-कोने की सफाई करते हैं, लेकिन अगर आपके घर में Dhanteras के दिन कूड़ा कबाड़ पड़ा हुआ है या खराब वस्तुएं पड़ी हुई हैं तो आप अपने घर से इन चीज़ों को निकाल दें। घर में कोई भी पुराना या बेकार सामान पड़ा हो तो उसे आप फेंक दें, ये आपके लिए अच्छा होगा। घर के मुख्य द्वार के सामने तो बिल्कुल भी ऐसी वस्तुएं ना रखें। मुख्य द्वार को नए अवसरों से जोड़कर देखा जाता है। माना जाता है कि घर के मुख्य द्वार के जरिए घर में लक्ष्मी का आगमन होता है, इसीलिए यह स्थान हमेशा साफ सुथरा रहना चाहिए। Dhanteras के दिन किसी को भी उधार देने से बचे। इस दिन अपने घर से लक्ष्मी का प्रवाह बाहर ना होने दें, तो आप कोशिश करें किसी को उधार आप ना दें। Dhanteras के दिन खंडित मूर्तियों की पूजा करने से बचें। अगर मूर्ति खंडित हो तो नई मूर्ति ले आएं। सोने चांदी या मिट्टी से बनी हुई माँ लक्ष्मी की मूर्ति की पूजा करें। स्वास्तिक और ओम जैसे प्रतीकों को कुमकुम या हल्दी से बनाएं। नुकीली प्रतीकों को यानी आजकल बने बनाए आर्टिफिशियल स्वास्तिक और ओम आते हैं वो घर में ना लगाएं। Dhanteras के दिन दोपहर या शाम के समय सोने से बचें। ऐसा करने से घर में दरिद्रता आती है। Dhanteras के दिन घर में बिल्कुल भी कलह ना करें, चिक-चिक ना करें। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करना चाहते हैं तो घर की स्त्रियों का सम्मान करें। आज के दिन लड़ाई झगड़े से भी दूर रहें तो ये आपके लिए अच्छा होगा। ऐसी मान्यता है कि इस दिन माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश की पूजा करने से जल्द फलों की प्राप्ति हो सकती है। अब ऐसे में Dhanteras के दिन कुछ ऐसी चीजें हैं जिनका दान करना बहुत शुभ माना जाता है और इससे सभी देवी देवता भी प्रसन्न होते हैं। दोस्तों, Dhanteras के दिन करें अन्न का दान। Dhanteras के दिन अन्न का दान करना सबसे शुभ माना जाता है। इससे पुण्य की प्राप्ति हो सकती है। ऐसा कहा जाता है कि Dhanteras के दिन अनाज का दान करने से भंडार कभी भी खाली नहीं रहते। इस दिन किसी भी गरीब या जरूरतमंद व्यक्ति को भोजन कराएं और उसे दक्षिणा देकर ही विदा करें। दोस्तों, दूसरा है लोहे का दान। Dhanteras के दिन लोहे का दान करना उत्तम फलदायी माना गया है। ऐसी मान्यता है कि Dhanteras के दिन लोहे का दान करने से व्यक्ति को सभी परेशानियों से मुक्ति मिल जाती है और लोहे को शनि देव का धातु कहा जाता है। इस दिन लोहे का दान करने से व्यक्ति के ऊपर माँ लक्ष्मी की कृपा हमेशा बनी रहती है और शनि देव भी प्रसन्न होते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारी आज की जानकारी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में आकर ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।